Hello everyone, Delhi में guest teachers की vacancy आई है, post graduate teachers की 19 vacancy और trained graduate teachers की 116 vacancy निकाली गई है, इसके लाबा resource center coordinator की 12 vacancy आई हुई है यदि आप interested हैं तो आप यहाँ पर आविदन कर सकते हैं, अन्तिम मौका है आप लोगों के पास, कर लास्ट डेट है 15 October salary यहाँ पर जो है, आप लोगों को पर मन्त के according 43,350 आप लोगों को मिलने वाली है, और अगर पर डे के according यहाँ देखें तो 1445 आप लोगों को मिलेगी तो बाकी चीजे नोटिफिकेशन में देखेंगे, कैसे आविदन करना है, सारी चीजे आप समझेगा main website पर आप लोगों को आना है, education department दिल्ली की, और यहाँ पर आपको उपर नजराएगा RR Oblig Recruitment, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है, जैसे यह आप क्लिक करते हैं, यह page आपके सामने आजाएगा और आप लोगों को यहाँ पर new नजराएगा, drawing a panel of special educator teacher and post inclusive education cadre in DOE इसे open कर लेते हैं, तो सबसे पहले public notice यानि advertisement है, उसके बाद online application form है, ठीक है, तो इस तरीके का application form भरने के लिए आपके सामने यह page होगा, online application form पर आप लोगों क्लिक करेंगे और form fill करेंगे, तो यह सारा step यहाँ पर दिखाया गया है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर notification देख लेते हैं, जो कि यहाँ पर देख रहे हैं, drawing a panel of special education teacher and post of inclusive education cadre in DOE इसे open कर लेते हैं, तो यह देखिए, advertisement जो कि 27 सितंबर 2030 को यह publish हुई है, name of post का नाम अगर देखें यहाँ पर तो trained graduate teachers की है, special education teacher, post graduate teachers की है, special education teacher, resource center coordinator की वेकेंसी है, तो कुल अगर यहाँ पर देखें, post तो 116 TGT में है, PZT में 19 हैं, और resource center में 12 वेकेंसी आई हुई हैं, तो guest teachers की वेकेंसी है, यहाँ पर जो है, resource center coordinator को जो salary per day की according मिलेगी, 1445 रुपर per day की हिसाब से मिलेगी, post graduate teacher को यहाँ 1445 और trained graduate teachers को 1403 जो है, वो per day salary मिलने वाली है, ठीक है, next, eligibility की अगर हम बात करें, तो resource center coordinator, master degree और B.E.D. special education में चाहिए, अगर आपने general education यानि normal B.E.D. किया है, तो उसके साथ में post graduation professional certificate in special education का आपके पास होना चाहिए, इसी तरीके से PZT special education teacher के लिए master degree के साथ में B.E.D. special education में और अगर आपने सामानने B.E.D. किया है, तो post graduation professional certificate in special education, next TGT के लिए जो है, यह special education B.E.D. के साथ में, ठीक है, बाकी जो है, general education का अगर आपने B.E.D. किया है, सामानने B.E.D. किया है, तो post graduate professional certificate in special education, यहाँ पर मांगा गया है, एज के अगर हम बात करें, general category की 30 year है, और age relaxation SCST candidate को 5 साल का, 3 साल का OBC candidate को, और PWD को 10 साल का यहाँ पर मिल रहा है, age relaxation, बाकी जो ह वो कल है, 15 October, अगर आप form fill करना चाते हैं, इंट्रस्टेड हैं, तो आप यहाँ पर work कर सकते हैं, अच्छी vacancy है, और salary भी आप लोगों को per day के according मिल रही है, यानि अगर आप एक दो दिन की छुटी भी लेना चाते हैं, छुटी भी ले सकते हैं, यहाँ पर कोई foundation नहीं है, क्योंकि per day के according salary मिल रही है, और आप month, जो पूरे month अगर work करना चाते हैं, तो पूरे month भी कर सकते हैं, तो यह important चीज थी, जो कि मैंने आप लोगों को बता दी है, तो और भी जो चीजे हैं, वो आप और detail में पढ़ लीजिएगा, क्योंकि यह जो vacancy है, यह contact base पर है, जब तक permanent vacancy नहीं आ जाती है, तब तक guest teachers को यहां पर रखा जाएगा, और अभी permanent vacancy जो है, वो डेली में नहीं आई है, अभी form भी fill करने की rate नहीं आई है, और अभी form fill होंगे, उसके बाद exam होगा, काफी time जो इसमें लगेगा, तब तक यहां पर guest teachers को रखे रहेंगे, तो यह क करना चाते हैं, और आपकी जरुरत है, तो आप बिलकुल जा सकते हैं, तो मिलेंगे next video में, thank you